हेलो स्टूडेंट मेरा नाम है प्रदीप और आप दीखने स्पेशल चानल नैक्शन कंप्रेटर ट्रेंडिंग क्लासिस मैं आज की क्लासिस में बात करने वाला हूं बिहार बेल्ट ओन डेटा इंट्री ऑपरेटर अगर बनना चाहते हैं और सक्सिस्फूल बनना चाहते हैं एक जाम निकालना चाहते हैं सिवी टी वाला तो उसके लिए आपको इस चैनल पे बहुत ही अच्छे कॉंटेंट के साथ मैं आया हूं स्टूइंट तो सबसे पहले यह कॉंटेंट पे आपको एक कॉंटेंट को जाकर आप चेक करिए ठीक है पहले बहुत सारा वीडियो स्टार्ट करते हैं यह देखी आपका और अगर आप चाहते हैं कि बेहतरीन धंग से त्यारी हो तो पीवाई क्यों और जितना भी वर्ड एक्सल पावर पॉइंट जितना भी पढ़ाएं इस चैनल पे पूरा डिटेल से और प्राक्टिकल वाइज करके मैंने दिखाया तो जरू चेक और करिएगा तो चलिए हम स्टार्ट करतें बीना टाइम वेस्ट के स्टुडेंट चलिए पहला कुस्तन आपका कंप्यूटर स्क्रिन पे बताईएगा मेल मर्ज के लिए निम में से कौन सा मान्य डाकॉमेंट का परकार नहीं है बताईए जवाब दीजे स्टुडेंट यहाँ पे मेल मर्ज के लिए निम में से कौन सा डाकॉमेंट का परकार नहीं है लेटर्स होता है dictionary भी होता है envelop भी होता है memoge नाम का नहीं होता है तो यह बोला कौन परकार नहीं है तो यह होगा हम एक बार practical करके आप लोग को हम दिखाना चाहते हैं सबसे पहले आप क्या करो window प्लस आर करो keyboard से और यहाँ पे type कर दो win word इससे क्या होगा आपका win word मैं जूंग करके दिखा देता हूँ आप लोग को अकीन हो जाएगा देखिए इसमें later है उसके बाद क्या student email message envelope है level है dictionary है sorry directory है लेकिन यहाँ पे memos नहीं है तो यह भूल रहा है कौन सा document का परकार नहीं है तो यह memos document का परकार नहीं है तो इसका साही answer कितना होगा fourth number हो जाएगा चलिए अब आगे आते है practical में next question student जवाब दीजिएगा आप लोग सबसे पहला number second number question है Microsoft word में text खोजने के लिए निम में से की shortcut कुझी का उप्योग किया जाता which of the following shortcut की used to search for text text Microsoft देखो अगर हम Microsoft word में काम कर रहे हैं और कोई भी टेक्स्ट को अगर ढूणना है तो हम control plus F करते हैं किस प्रकार हम ढूणते हैं तो सबसे पहले चलते हैं Microsoft word को Microsoft word को खोल लेते हैं तीक है अब यहाँ पे कुछ भी हम एक तरह से practical करके मैं दिखा देता हूं हम एक dummy paragraph टाइप कर देते हैं जैसे माल लेते हैं आपे कोई भी टाइप टाइप करते हैं और control F करते हैं कीबोर से जैसे ही control F करेंगे तो यह find यहाँ पे find का डायलोग बॉक्स आएगा बगल में replace भी आएगा बगल मेरे go to भी आएगा यहाँ पे find वाट वाले बॉक्स में जिस वर्ड को find करना जैसे हम चाहते हैं कि वाई ओ यू आर जहां जहां लिखा हुआ और यहां पर एक option है रिडिंग हाइलाइट तो जहां भी देखिए आप यूर है सब जगह देखिए पूरे आपका डाकॉमेंट में हाइलाइट हो गया एलो कलर से तो इस परकार आप क् एडिटिंग गुरूप के यहां पर यह मिलेगा ठीक है ना एडिटिंग गुरूप में तीन option देखने को मिल रहा है find replace और select और उसके अंदर भी कई सारे option भी है तो यह समझ में आ गया देखो एफ टू से क्या होता ना rename होता है एफ टू करते तो यहां से rename किया जाता है और Ctrl F से क्या होता है find होता है ठीक है चलिए अब यहां पर आगे बढ़ते हैं Microsoft Word में landscape पद किसको संबंदित करता देखो Microsoft Word एक क्या application software है तो इसमें आपका जो आपको यहां पर बोल रहा है कि portrait जो सब्द है क्या है तो यहां पर देखो page layout टैब में जाएंगे ठीक है और आपको यहां पर एक option है orientation तो orientation क्या है जब हम क्लिक करते हैं orientation में तो दो option दिख रहा है यह कहां मिलता है पेज layout टैब में और आपको orientation में दो चीज़े एक portrait है और एक landscape है देखो टॉल वाला इरिया को हम लोग पोट्रेट बोलेंगे और वाइड वाला इरिया को हम क्या बोलेंगे है लेंगे में कोई डाकॉमेंट को बनाते है न तो टाल मेंगर बनाना मतबलंबा में बनाना थे पॉट्रेट अर चौडाई में बनाना थो उसको लेंग तो यहां पर जो जा रहा है कि आना लेंड्सकेप क्या है यहां पे यह लेंड्सकेप क्या एक पेज का ओर नेशन यह लिखा हुआ है। एमेस एक्सल में डैस फंसन का उप्योग उस रेंज के मानों का योग करने के लिए किया जाता है जो आपके द्वारा निर्दिस्ट मापदंडों को पूरा करते हैं बताइए स्टोड़े इसका सही अंसर क्या होगा देख क्या बूला यहां पर कुशन पढ़ते हैं फिर से एं कि दूरा यह बोला कि सम करना है लेकिन कोई सपेशल कंडिशन को फाइंड करना है तो उसके लिए उसका फंसन का यूझ करेंगे समीफ फंसन का किस परकार देखोए आप है यह बूला सम्कारना लेकिन सपेसिफिक टराइटीरिया मैं एक्जाम्पल की रुप में यहां पर लेते स्टुडेंट यहां पर यह मेरे पास डेटा को अब कॉपी करते हैं है अब निवर्फ कर देते हैं अब यहां पर देखो सबसे पहले नमर ध्यान दो कि कि यहां पर होगा डीटू इंटू एक मिनेट स्टूडेंट मैं बता दे रहा हूं ताकि आप लोग को इससे रिलेड़ेड़ कभी कोर्सल्स आये ना तो आप जवाब दी पर जैसे यहां पर चाहते हैं कि लाप्टोप प्रोड़क्ट कहीं टोटल इमाउंट देना यहां पर टोटल इमाउंट आप राची ब्रांच तो सभी को अगर जोड़ना होता ना इक्वल्टू सम लगाते और ब्राकेट को आपन करते और यहां पर एफ्टू एफ्टू स्टार्टिंग रेंज है और लास्ट रेंज क्या है एफ फॉटीन है और ब्राकेट क्लूज करेंगे औ इसमें से वल्ली फूर अगर राची ब्रांच का जोड़ना है तो आपको क्या करना चाहिए एक्वल्टू करने के बाद आपको समीफ फंसन का यूज कब और क्यों करते हैं एड़ दा सेल स्पेसिफाई अगिवेल कंडिशन और क्राइटिरिया मतलब कोई अगर कंडिशन द तो रहता है यहां पर सिंटेक्स में पहला रेंज तो रेंज आप डाल दो बीटू से लेकर क्या होगा यहां पर बीच फॉर्टिन कॉमा इन्वर्टिट कॉमा के अंदर आर ए एन सी एचाई राची डाल दो फिर कॉमा और फिर यहां पर टोटल एमांट कर दिए इस तरीके से यह देखा पर और ब्रैकट तो यह सभी का एड़ नहीं हुआ वनली फूर राची का है वही एड़ तो कोई स्पेसिफिक को अगर एड़ करना होगा तो यहां पर कौन सा फंसन का कभ यूज करते हैं जब कोई स्पेसिफिक को काउंट करने की बात होती है तब यहां पर का पाच लाख लिया और यह माई परतेक मंत कितना देना या क्वाटरली कितना देना उसको जानने के लिए प्यम्टी फंसन का यूज करते हैं और सम्फंसन का यूज तो पता है ना कि एड़ करने के जब कोई बड़ा नंबर लगतार वर्टिकल फॉर्मेट या हार्जेंटल इड़ करना होता है तो सब फंसन का यूज करते हैं चलिए अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट यहां पर नेक्स को से यहां पर एमेस पावर पॉइंट टूराजन सिक्टीन में नई रिक्थ पर जिन्टीशन फाइल बनाने के लिए निम्न में से सब्सक्राइब बनाने क ब्लाइंग पर जिन्टिशन एक दिखो यहां पर यहां पर यहां पर पे श्लाइड नहीं बूलाएं आप Jeżeli नेखंट नींब पर इन होगा नियूज पर घंट पर इसन अगर यहीए-पर फोड़ा सा कोशन अगर चेंज कर देता क्या चेंज कर देता स्विण कि नहीं हमको प ुद करें रापी का काम क्या जाता हैसा हona एससे क्या होता है तो रिप्लेस होता है यह आपका रिप्लेस्ट का होता है और कंट्रव होम डारेक्ट आफ्प किसी भी च लाइब में तो आप क्वेस्ट उस लाइड गोजफी इसको ईक करेंड नौट्ट डाउन होते नेक्ञ्स कोश्ण सिक्स नमबर कोशन किया वोला कि ऐमेस में एक्सल में यहां पर तुमाल लेते हैं किेह एक एसा रहता देखो इसली काका बनाता हूँ यहाँ इस तरीके से मैं बनाता हूँ कि부터 टू थ्री उपर में आरा बलिया और चप्रा और डी से देरी अधनवाद जो हो सकते हैं अब यहां पे ध्यान दीजिए बोला एवन में थ्री है तो यहां पर वह थ्री और एटू में क्या है फूर है अब बोला कि आपने सूत्र लगाया एटू एवन इक्वल टू एटू का आँठुट्ट खया पर देखो है अगर हम यहां पे कहीं भी फार्मुला लगाते कहीं बी मालो कि हमें इहां पर लगाया है । यहां लिखाओ एवन ते यह वन किसका बोल रहा है यह बॉक्स होगया फिर इक्वल virtual टू फिर किया हो जागा आपे ए-से-टू तो यह यह जो कि यह दोनों बराबर है नहीं बराबर तो नहीं तो हम उसको प्रसेकर करके समझाने कान ography करते हैं यहां पर अग्यान खोलते हैं और अ इन पर फार्मूला हम लोग को टाइप कर लिए अब यहां पर करते हैं इस सेल इक्वल और यहां पर इस तो यह बूला कि क्या दोनों सेल बरावर है तो नहीं फॉल्स है फॉल्स का मतलब हिंदी मिनिंग हो गया असत्य तो इसका सही अंसर यह हो जाएगा ठीक है ना यह भी काफी इंपॉर्टन इसको नोट डाउन जरूर करिएगा अलग से क्योंकि यहीं सब कोसर आपको एक्जाम में आता स्टुडेंट चाहिए नेक्स में स्टूडेंट आपर लमें बोदिये तो आप जरूर जवाब दीजिए इसका सभी अंसर क्या हो जाएगा तीक है नहीं देखो फाइल सिस्टम फाइल को मैपिंग करने वीच आप फॉलेंग पर्फॉर्म क्राइल माइपिंग इन ओपरेटिंग सिस्टम ओपरेटिंग सिस्टम में जो kicking अज़ाओ मैप करने का काम करता है नेक्स नमबर कोंगे चलते हैं एatamente एक्सल क्या लिखा हुआ है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह लिखा हुआ है कॉमा देखे एक जन्वरी जिसका सही अंसर क्या होगा इसका जो सही अंसर हो जाएगा आपे 11 आ जाना चाहिए देखें आपर कैसे देखोंगे आपर सबसे पहले आप एक्वल्टू करते हैं और यहां पर डेज लिखते हैं एक्वल्टू और यहां पर यहां पर दी एवाई एस डेज एक मिनट लगता है यह पुराना वाला एक्सल में सब्सक्राइब अब करें कि जुम करते है है इक वल्टू ड की सब्सक्राइब ओर यहां पर बोला इंड़ इसमें क्या घंठाने का गाम करता है इंड़ेट डाली और स्टाट डेट तो मेरा इंडडेट कितना जयर आपकर तो बारा सब्सक्राइब भार जनुवरी प्लोज और फिर फिर और चेम पर स्टार्ड डीट क्या होगे हैं पर एक जम्सेंट करते हैं तो एक यह रहा है सका क्या है अगर हम बोले तो फंचन का इस फंचन का जो का मोता है एक वल्टू डीए वाइज घरिए यहां पर डेफिनीशन भी दिखा रहता है क्या लिखा हो है रिटर्स दा नंबर आफ डेज बीटवीन आट टू डेट मत्थब दो डेट के बीच का नंबर को क्या करता है दिखाने का काम करता है चली नेक्स कोशन अब आखते हैं है ना इस इसका सही अंसर क्या रहा था 11 एन चली मत् UT अब को यह आद रखना है देज का क्या होता है स्टर्टिपर इंग्डिर दोसरे माइनेस का काम करता है टीक हैना डेमेंग जो डेट होता है बताने का क्या करता है मेल मर्ज मेल मर्ज से जितना भी को सन आ रहा है एकदम important question ही है बात समझ में आ रहा ना मेल मर्ज help और सौर हैलपर का उप्योग करके कितने डेटा-फिल्ड बनाया जा सकते हैं सबसे पहले के तोर पर बताना चाहेंगे विंडू प्लस आर करते हैं वीन वर्ड को खोलते हैं और यहां पर मेलनग टैब में चले जातें मेलनग टैब में चले जाने के बाद सलेक्ट रिसी पेंट्स नाम खएक सब्सक्राइब मैं उसमें चला जाता हो और डाइप Can complete रुषां और यहां पर नियुल को यहां पर सब्सक्राइब सप्सक्राइब है कि स्फी यह आपको दीकते हैं तो वहीं पूछ रहा है कि बताइज स्टुडेंट इसमें टोटल कितने च्टीज सकते हैं बनाई जा सकते हैं जिसका जिसका और सब्सकर सिक्स्टीठी तरि बनाए जा सकते हैं यूटत Kush चार पाच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा तेरा है लेकिन और मतलब अलग से बनाए जा सकते हैं लगों 53 बत्तों तोटल सबस्क्राइब है तो चार पाच सबस्क्राइब आपको यह और समझ में आ गया स्टोडेन आ पर next question अब next question यहाँ पर क्या बूला है इसको आप जवाब दीजिए इसको आप चलते हैं क्या लिखा हुआ यहाँ पर समझेगा MS Excel ध्यान दीजिएगा MS Excel में auto sum drop-down सुची की तहत निम्लिखित में से कौन सा वैद्विकर है बताइए सबसे पहले आप Microsoft Excel में जाने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मैं दिखाता हूं आपको दिख रहा है होम टैब में यहाँ पर एक ओप्शन दिख रहा है आपको auto sum में ट्रैंगल जैसे बना हुआ हुआ है जब इस पर क्लिक करेंगे इसके अंदर drop-down menu खुलेगा तो drop-down menu के अंदर देखो क्या क्या option मिला जिसे ओटो सम तो है फिर सम है एवरेज है count number है max है mean है और more function है तो यहाँ पर क्या बूलना चारा है कि बताइए student कि इसमें से कौन सा option नहीं है तो every तो था max भी था sum भी था लेकिन clear part option नहीं है जिसका सही अंसर देखो यह हो जागा देखो यह कहां से practically करके मैं इसलिए बताता हूं कि एक बार जो को सन आपने पढ़ लिया जिन्दिगी में कभी भूलना नहीं क्योंकि प्राक्टिकल वाई है ना करके आप लोग को दिखा रहे हैं तो आपको यह सारे आपको एक्जाम में आए इस टाप का ही को सन एक्जाम में आएगा तो प् कितना नंबर आ तो मेरे मौक टेस्ट को जोइन करें मौक टेस्ट अगर आप नए है विहार बिल्टरन का त्यारी कर रहे हैं मेरे चैनल पर नए है यह पुराने भी अगर अभी तब टेस्ट नहीं लिए तो 49 रूपीज का यह टेस्ट जरूर जोइन करिए आप लोग को इत सब्सक्राइब करें साथ में बोनस के रूप में आपको मौक टेस्ट कैसे देंगे अप्लिकेशन डॉल तो सबसे पहले आप प्ले स्टोर में जाईए नेक्स इन कम्प्यूटर लिखिए याने तो मेरे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा टेलीग्राम ग्रूप में या यह और नहीं तो फिर डारेट प्ले स्टोर पर जाती है चीज नेक्सिन कम्प्यूटर यह आपका लोगो दिख रहा है अब जाए और इसमें आपको जाते ही उसके बाद आपको इंस्टॉल करना अप्लिकेशन को उसके बाद आपको बाइनाओ का आफ्सन मिलेगा आपको हा माक्स लाते हैं तो वहां भी आपको अच्छा माक्स से ही पास होईएगा रैंकिंग भी सो होगा स्टॉडेंट यहां पर हैंडीट परसेंट वैल्यूवेल एक्जाम औरियंटेड मॉक टेस्ट रहेंगे औल पीवाई हैं स्टॉडेंट जितना भी पीवाई कूशन पहले से जो पुछा गये अग्जामे ओलेडी डालके रख दी यहां पर इबुक भी मिलेगा है ना इबुक भी आपको मिल जाएगा स्टॉडेंट एमेस वर्ड एक्सल यह सब बोनस के रुप में मिल जाएगा रैमिंग्टन गेल हिंदी फॉंट में जो ब्रॉब्लम आता है कोई व बहुत सारा वर्ड जो है बनाने में प्रॉब्लम होगा साच्री तो इस टाप को जो वर्ड होता है इसको हर वर्ड को अच्छे से कंप्लेट किए तो प्लीज जाएए चेक आउट करिए अप्लीकेशन डाउनलोड पहले करना होगा उसके बाद बाइनाओ को मिलेगा अप्ल जाएगा तो यह सारा आपको मिलेगा इससे भी पुराना है इससे भी ज्यादा आपको मिलेगा तो जाएए चेक आउट करें चमाते हैं आप टॉपिक पे स्टुडेंट और कभी भी टेस्ट दे सकते ऐसा नहीं कि अभी परसेट कियें कभी भी 30 से प्लस आपको मॉक करने का कुछछी नहीं होता क्या बोलैंतर सौटकट की नहीं होता यह अल्ट को करेंगे तो यहां पर समझाते हैं कि माइक्रोफ सबस्क्ते पहले एक्सल खूल और यहां पर यहां पर यहां पर select कर लें अल्ट ह कर दिए तो हम मेनू खुल जाएगा अल्ट ह करेंगे हो मैनू खुलेगा और M करेंगे तो मार्जन सेंटर खुलेगा और सी कर देंगे तो ऐसे हम से मेनू मेनू म से आपका मर्ज और सी से सबसेफसे पहले चैसे हिए अल्ट करते आं तो करने के बाद किसका क्या shortcut किया है यह दिखाता था अगर में जाना प्सक्राइब और से सब्सक्राइब करेंगे तो हो में अल्ट के साथ एंड करेंगे तो इसे में अल्ट के साथ प्रिंट में करेंगे तो फॉर्मूला में तो यह आपको सौट कट की दिखा गया और जैसे ही अल्ट प्लस जैसे हम एच करते हैं यह देखिए तो फिर यह कौन किसमे जाना है सबको सौट कट की आपको लग गया तो यह चीजी है ठीक है अगर हमको मान लो कि हमको सपूर्ड करना है बैग्राउंड का एच कर देंगे अगर बोल्ड करना है तो हम वन कर देंगे ना बोल्ड हो जाएगा ठीक है अब आगे बढ़ते हैं इसका सही अंसर यह हो जागा नेक्स्ट एलेवन नंबर को संस हो गया त्वैल नंबर को संदेखिए लिखा हुए निमलिखित में से निहा पे लिखा हुआ है ना उप्यों किसी वॉक्षिट के सेस्ट पर जानने के लिए क्या जाता बताएं यहां पर बोला वीच आपको फॉर्स्ट में चले जागा हम क्या बोलना चाह रहा है चलिए हम प्राक्टिकल करके देखते माल लिजा आपका करसर यहां पर कहीं नीचे मालों कि यहां पर अब हम बहुत यहां पर सी का 37 नंबर पर हम कुछ लीग देते आपको पता चल जाएगा यहां पर और हमको डायरेट एवन पर जाना है तो कीबूर से क्या प्रेस करेंगे कंट्रोल के साथ हॉम बटन प्रेस करेंगे जैसे कंट्रोल हॉम करेंगे यह ग्रीन वाला देखी य बहुत जाएंगे तो कंट्रोल के साथ क्या करेंगे स्टोड़ मापे हम करेंगे तो कंट्रोल हों से क्या होगा डायरेट आप क्या कर सकते आप फरस्ट पर निमलखीत मेंसे कौन सा एक इमेज स्कैनर का परकार है बताइए वीच आप दा फौलाइंग इज टाइप ऑफ-इ इमेज स्कैनर का कौन परकार है तो फ्लैट बीड इंडाइरेक्ट और उसके बाद है पैरलर और एक्टिव इसका सही अंसर क्या होगा जवाब दीजी फट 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 जवाब दीजिए आपर देखो एक बूल रहा है कि इमेज स्कैनर की परकार जो टाइफ है तो यह फ्लैट प्लीज इसको आप अच्छे से पढ़िए जितना अच्छे से पढ़िएगा सी वीटी में उतना अच्छा फोड कि आईए बातसमझ में आ रहा है न स्ट्रेंट ठीक है ना इसलिए मैं आपको पहले पीवाई क्यू को लेकर चल रहा हूं कि पीवाई क्यों इतना जादा मैं हूं क्योंकि यही को बारोर रिपेटिड आएगा स्ट्विंड और इसी प्रकार कॉस्षन आएगा नेक्सक्ष्ण में निमलखित में से कौन सा टेक्सफंचन कौन सा है तो ओ नोट प्रेंट जो है ना एक टेक्स पांशन नहीं एक ऐसा फंसन है तो बोल सकते है लौजिकल एंड भी क्या लोजिकल फंसन है कैसा पंसन लोजिकल ठीक है एक कॉन केटिनेट जो है ना यह टेक्स फंसन के अंदर का काम होता है दो सेल को जोडने के लिए जैसे देखो एक्जामपल के रुप में देखो हम बताते हैं ऐसे तो यहां पर फॉर्मूला में जाईएगा और ट टेक्स फंसन में आपको दीकर हो क्या होता है इसका क्या होता है काङ DAY वी प्रण भी और ले लेट है कुमार जेंगे, अब हम चाहते है तो यह क्या करेगा दोनों को एक में आपको कॉन के टिनेट कर देगा जोड़ देगा तो इस तरीके से यूज इसमें चाहेंगे तो स्पेस भी दे सकते हैं फिलाल उतना ज्यादा जो को जर नहीं जो संदोसी पर खड़े उतरते हैं स्परें नेंस उसे का पूरा नाम क्या itt उ about देजेगा छुद्ध में पुरा नाम क्या है open source software क्या है यहां पर open source software यह आपका OSS का पुरा नाव open source software क्या है open source software ठीक है चलिए अब समझ में आगे hidden file को जो भी hide क्या हो मतलब चीपा हुआ फाइल को परदर्सीत मतलब लाने के लिए display करने के लिए दिखाने के लिए कहना आप नियुम में से किस कमांड का उप्योग करेंगे यह जो है कहीं न कहीं अगर आप चाहते हैं कि अगर यह सब कोसल मनाने के बाद आपको अपना दिखाना है तो आप लोग मौक टेस्ट वाला जरूर जोइन करें मौक टेस्ट से आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला और बहुत ऐसे बच्चे हैं जो बहुत बेनिफिट मिला लेकिन जो और लेड़ी पर्चेज कर रहे हैं तो जो भी टेस्ट दिखीगा डेली एक एक टेस्ट या एक दिन छोड़के टेस्ट जरूर देजी टेस्ट देनी से आपका पता चलेगा और देनी के बाद आपको उसको रियलाइज करना है गलतियां को फाइंड करना और कौन सब्जेक्ट में ज्यादा गलती हो रहा है उसको आपको देखना और उस मतलब पैटर्न को आपको ज्यादा पढ़ना बास सबज में आ रहा है ताकि आप अच्छा कर पाएं इस बार से किस बार नहीं होगा तो पढ़ाई आपको जमके करना है इस बार आपका लास्ट है पता नहीं फिर उसके बाद चुनाओ के बाद क्या होगा नहीं होगा बास समझ भी आ रहा है तो प्लीज बाद जी जान लगा दिजिए और आपको एक्जाम में सेलेक्शन लें लें लिना है यहां पर यू आरेल क्या लिकाओ यू आरेल डबलू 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 गूगल डॉटकम में गूगल डॉटकम में है बताईए तो यहां पर समझेगा यहां पर बूलर यू आरेल डबलू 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 डॉटकम में गूगल डॉटकम है तो गूगल डॉटकम क्या है आ Do my domman do my name क्या होता है समझीए गांपे इससे आप लेते ना . com होता है . edu होता है तो यह domain name कालता है जो मतलब हम लोग purchase करते हैं क्या करते हैं डामें ने परचीज करते हैं ठीक है ना तो यह हो गए तो इसका रिये अंसर यह हो जाए और डबलू डबलू को कौन सभी सब्सक्राइब बोलते हैं यह पूरे एक URL कहा लाता हूं नेक्स्ट था है कंडिशनल फॉर्मेटिंग नेक्स को सब्सक्राइब एक सेल रेंज के रूप स्वारूप को किस अधार पर बदलता है लिकाओ और वाट वेसिस डज दग कंडिशनल फॉर्मेट चेंड अपिरेंस और सेल रेंज बताइए राइटेरिया एंवालू फॉंट टेवल स्टाइल और यहां पर क्या नेचे अ कलर तो यहां पर क्राइटेरिया एंड वैलू बोल सकते हैं यह वाला सही अंसर होगा फर्स्ट वर् लिए रुपेया आपको में दिखाता हूं एकसल में चले जाओ मालों कि यहां पर कुछ है diye कि अब कलरे मालों कि या प्रिज्टेश्याट लिखते टेन लिए 20 लेते हैं और यहां से हम कुछ में हम चाहते हैं यहां से शोड़न धेones होने हैं हम चाहते हैं मालों फिटीन हम चाहते कि जो 50 40 से कम है ना ओग तो तरीका कि एक अकल के करना और दूसरा है लेंगे और सब्सक्राइब में जाएंगे और कंडिशनल फॉर्मीटिंग देंगो एक और यहां पर हाइलाइट में जाएंगे और अगर greater than रहेगा तो ज़्यादा वाला होगा कितना से यहाँ पर मालो की 40 से कम वाला तो जो 40 से कम है red color से ok कर दो automatically क्या होगे आपके highlight तो वही बूल रहा है कि यहाँ पर criteria और value के अधार पर यह क्या काम करता है कौन conditional format वाला option इस्टेट next question आगे बढ़ते हैं पर क्या बूल रहा है next question बूल रहा है student आपके कि MS Excel में क्या बूला है MS Excel में निमलिखित में से कौन सा style एक हिस्सा भी है बताईए इन MS Excel तीक है which of the following is also part of style बताईए इस में से MS Excel कमें से निमलिखित में से कौन सा style का हिस्सा भी है तो insert function auto sum clipboard तो conditional formatting तो यहां पर इसका भी सही अंसर होगा conditional format style का हिस्सा है जिसे आप चलिए एक्सल में चले जाते हैं तो यहां पी जाते हैं यह दिखो आपके style ग्रूप के अंदर आता है style है यह दिख आपको हम टैब में style option है और style options के हिस्सा कौन कौन है तो conditional formatting है फॉर्मेट आइस टेवल है और सेल स्टाइल है तीन चीज़े तीन चीज़े हैं कौन का कंडिशनल formatting है ना format आइस टेवल सेल स्टाइल तीन चीज़े स्टुएं ठीक है इसका सही अंसर आपका यह हो जाए अगर आप इस exam में पास नहीं कर पाएं तो समझी तो आप में कोई दिक्कत हो सकता यह मेरे content में या मेरे मितीन में ही हो सकता तो प्लीज जितना मैं पढ़ा रहा हूं जितना मैं सिद्धत से पढ़ा रहा हूं आप लोग जरूर अच्छे से पढ़िए और एक आपको अच्छा नमबर लाना है ठीक है पास्तू करना है और एक अच्छा नमबर है ताकि अगर कट अफ दी जाए तो आपका कहीं ने कहीं सेलेक्शन हो कर रहे हैं बस कसिस्टेंसी बनाए रखिए मैं डेली आप लोग के लिए क्लास लेकर आता हूं पढ़िए ठीक है और टेस्ट दीजिए अनिलाइज करिए और फिर जहां गलती होता है इसको फिर मतलब गिरिये उठीए गिरिये उठीए लेकिन जब तक चलिए तब तक आपको मंजील ना मिल जाए वास्तावज में आ रहाना तो इस तरीके से आपको करना इन्हें कि आपको कम नंबर आया आज अच्छा आया या पी क्या यूज़ होता रेक्टर का टिजाइन और दिखावाट का इस वारे चर्वाट मतलब इसाइब चारिये नेक्स कोस्टन है यहाओ पर एक इस नमarta को चलते हैं तक कि एकिस्ट नमर को सन्ट क्या वोला है आपके समझिए गूगल यहाँ पर ऑप्षिन क्या है गूगल क्रोम में जदी आप स्ट अगर क्रोम बॉक्स में जाकर उसे तो आपको एक मिलता है क्या मिलता है तो कंट्रोल स्ट जैसे ही आप एन प्रेस करते हैं तो आपको क्या मिलता है एक न्यू है ना इन को ट्रोडी वी विंडो मिलता है एक न्यू एक विंडो मिल जाता है कंट्रोल जैसे एन करते हैं इन क्रोड गीटू विंडो मिल जाता सब्सक्राइब करेंगे एक विंडों ही खुल जाएगा अलग सब्सक्राइब पेज खुल जाएगा बोल सकते हैं ठीक है नेक्स पूस्ट इसका 22 नमर का अंसर क्या होगा जवाब दीजीगा लिखा हुआ है सेल एड्रेस एबी ट्वेल में कॉलम नंबर क्या है बताईए कॉल जो number Solomon क्या देखो है अब यहां पर कहण कहीं बोलगा कि A और B तो यहां पर राता है और B कि एबी रहेगा कॉलम का नंबर एबी ही रहेगा हम एक्जाम्पल के तौर पर दिखाते हैं कि जैसे हम यहां पर कॉलम एबी कैसे हो सकता है अब इस एक निट जूंक को कि अधिक आपर इस जेड़ खतम हो गया यहां पर और एए आया फिर एबी आया तो एबी एट्वेल में जाते हैं तो यहां पर एट्वेल देखें यहां पर जूंक करते हैं यह क्या होगा एक अबी का कॉलम है रो नंबर 12 तो एबी यहां पर एक कॉलम हो गया तिक और यहां पर यह क्या हो गया तो यह बी ट्वेल इसका पूरा नाम क्या हो गया एक ट्वेल तो यहां पर बूला है कॉलब कोन हो लों शान और को्filled in 2012 जो हो गया यह रोछ जाएगा और यह विग कॉल्म हो मं ठीक है अपर दूल सद्थ यहाँ पर सही जवाब क्या इसका रॉल समझ इंट स्वाब कॉलम का मतलब विड की बात कर रहा है और रो की उचाई को महनम मोडिफाइय Karma करने का तरीका झाहरा बताईये सब्सक्राइब करने का क्या तरीका है विच ऑब सुव nhất ऑफ परोफाईकर घ्रोह मोडिफाइयर क्या शर्ट नेक्स और मार्जे ऑधना इसका सही अंसर क्या होगा आप से मदल से अधर चलते हैं यहां पे टिक्स से सिंगल सेल में लाइन जैसे यहां पर एक जाम पल की तोर पर बताया गया है जिब तकर सर अधर जैसे इसा तो यह आपका प्लिक प्लिक चला था ठीक है तो यह आपका सही अंसर यहां पर राप टेक्स स्टूडेंट आप लोग के लिए हम इतना मेहनत करते हैं प्लीज आप लोग जितने भी बच्चे अभी भी वीडियो को या क्लास को नोट कर रहे हैं देख रहे हैं तो प्लीज लाइक करें लाइक और सस्क्राइब और स कर दीजिए ठीक है ताकि आपको हमीशा के लिए कॉंटेंट स्टाइब का देता रहों और आप लोग का एक्जाम निकल जाए ठीक है तो प्लीज आप लोग सारे बच्चे लोग न्यू जितनी भी हैं लाइक कर दीजिए और सस्क्राइब भी कर दीजिए और कि दीफो यहां पर करंट पाथ १िए कहँ पारक और को डिस्प्ले करने के लिए थो डिस्प्लेlı भी डायप्ट डायप्टिम इस क्या ओता फोल्ड दिद्सक्राइब करेंद्स चाह А to Iran करनड़ यहां बूल्म पाथ में के यह च्पले करने के लिए है पचीस दम्र को सैंग- बोला में में कॉलम की नियुंतम संक्याँ क्या हो दिन fringe को रखनी, कॉलम की नियुंतम संक्याँ आρα, एक से ज्यादा ज्यांत्यार को न्यूंत्तम पुछ रहा है कम शेक्म यह इसका रही त्रिम फ़ार्मूला का यह व्यरी व्यरी इंपर्टेंट को सिन्ट यूज आप रिम फॉर्मूला इन में फंसन्स और यह एक टेक्स फंसन के अंतरगत आता है और इसका यह काम होता है वह करता क्या अगर हम जैसे equal to trim लगाते हैं तो यह क्या कर देगा लेट का सारा space और राइट का सारा space remove कर देगा और बीच में एक से ज्यादा space रेखमालों किया नेजरेन लिखें और computer में नेजरेन लिखें इस पेस चार बर दिए फिर computer लिखें लेकन एकस्पर सुर्देगा मतलब है लेट और राइट का सारह स्परस्पर्ट कर देता है और को कंश्परसमें कर देता है तो याब यहां पर दिखू चारों इससे ठोलोग यहां रिमुब आlaughing अफ्टर दे संतें यहीं तो बोल रहा है मिक्ती डिमुब ओलडस निखार रिमब दप्रस्ट एंड लास्ट वर्ड निए डिमूब ओल पैस्पेस फ्रॉम दा टेक्स ट्रींग एकसेट फूर सिंगल सब्सेट बीट्विन वर्ट यह सही अन्सर हो यह नहीं हो गया यह बना व तो छोड़ कर बागे सारा स्पेस को रिमूब कर देगा युकां से फोर्थ नंबर इस दा राइट अंसर बास समझ में आ रहा ना चलिए a logical पूरा अच्छे से एक्स πिलिंग करता हूं और मेरा एक ट्राक्टिकल का PlayStation प्ले आइप यहां पे Ms power Podcast क्या बुल रहा है यमीज Flower Point में एक नई रिप पर्जेंटेशन का डिफोल्ट लियाओट क्या होता बताईए इन पावर में पावर पॉइंट वाट इस दा डिफोल्ट लियाओट अब दा न्यू ब्लैंक पर यहां पर लिखाओ कोमप्रिजन स्लाइड ब्लाएंट स्लाइड भीज्ड इनि लीटिल सब्कॉल्ट था स्लाइट पैटल इंगर चील न्यूट के तो है इसका डिफोल्ट ले आउट η यह the title slide कंटेlara- subtitle-subtype हम पावर्ण को खोलते मिंडम प्लस और यहां पे खोल देजंग छोड़ेती और यहां पेद आज अम आपको खोलते यह क्या टाइटल है और निचे क्या सब्डाइटल तो यह कैसा पूछा है यह टाइटल हुआ उपर वाला और नीचे क्या सब्टाइटल जुम करके दिखा देता हूं आपको कैमरा में नहीं दिख रहा है यह उपर यह पर लिखा वाट अनीचे क्या लिखा एड़ सब्टाइटल वहीं डिफोल्ट यहीं होता है ठीक है चलिए आप लोग बार बर मैं बता रहा हूं कि आप लोग टेस्ट जरूर्ड जोइन करें जोएन करने से आप लोगा बहतरीन होगा और आप लोग अपने मतलब लेस्ट पर जैसे कम नंबर है तो आप सोचिए कि और अच्छा से पढ़ाई करें ठीक है आइसा बहुत सारे मैं आपको देख पा रहा हूं क साथ ही साथ यह भी सॉलूशन के साथ दिया वस्तन प्लीज विजिट करिए एक बार देख लिए ठीक है नेक्स कुस्टन यहां पर ट्वंटी एट नंबर कुस्टन क्या है यहां पर जवाब दीजेगा लिखा हुआ एमस वर्ड में एक टेवल बार्डर को किस मेनू में संस पर गऊंटी से मटें करना चेंज करना में से कर सकते हैंट में दिजाइन मेनू में आपको यहां पर जाना वर्ड टुल मे जाकर डिजाइन सिंगर घाना तो आपको इसका और इसका रहना यह कि और लुए टूल टूल में जाना और इसका सही अंसर यह वह गलत यहां पर टेबल टूल में गये और यहां पर डिजाइन में चले जाएंगे तो हो जाएंगे ठीक है यहां पर समझ में नेक्स्ट कुश्चन यहां पर क्या जवाब दीजिए लिखा हुआ सबसे पहले समझें कैसा कैसा कोशन है कि यहां पर इंसर्ट में क्लिक करते हैं और सेप में जब क्लिक करते हैं तो सेप में यहां पर देखो कौन-कौन सा से यह दिगर आपको बेसिक से और बेसिक सेप के अंदर इतने सारे से उसी तरीके से लाइन सेप में यह सारे से यह पू सामिल नहीं तो यहां पर देखिए आपर सबसे पहले क्रॉस एक मिनट्स यहां पर जाते हैं क्या क्लाउड स्टार है यहां पर चलते हैं और कैसा कोशन ध्यान समझें यहां पर यह आपका देख रहा है कि बेशिक सेफ में ट्राइंगल है सरकल है प्लस है हर्ट है क्लाउड तो हमको कहीं दीखी नहीं रहा है क्लाउड भी नहीं है कि इसको थोड़ा सब्सक्राइब क्या बोला क्रॉस क्रॉस भी कौन सा से पिसमें क्या बोला कॉन सा बेशिए सिप में सामिल नहीं है कौन सा मिल नहीं है तो यहां पर कौन सा सामिल नहीं है स्टार स्टार सामिल नहीं है कौन सामिल है बोला क्या कौन सामिल नहीं है नहीं है यह दोने होगा छहां स्टार भी तो नहीं है क्लाउड है भी नहीं है और पर क्रॉस देखो स्टूडेंट यहां पर इसमें पर सब्सक्राइब नहीं यह यह हैं आप पाने को एंब मैं भूसकते यह पे हैं यह मुक्त संते में यह कोई 2 ८्य नहीं आता तो आन्य दूसरा वार्जन में को मैं देख रहेता हूं अगे इंसर्ट में सेप में कि अग्व भूब ठीक है बेसिक में मून है बाद वाद की कोई सामिल नहीं है क्लाउड बगरा के लिए इस्ट्रेंट नीचे फिर है ठीक है तो इसका सभी अंसर आपका यह होगा इसमें कौन सामिल है ठीक है ठीक है छिलिए नेक्स्क थर्टी नमर कोशन क्या होना कि MS वर्ड 2016 ध्यांदी जीएगा में डॉक्टमेंट विंडू का पुर्ण पुर्ण निधारित नाम होता है अधा कमेंट वर्ड इन MS वर्ड 2016 है डिफोल्ट में तो डिफोल्ट निम इसका क्या होता है डॉक्टमेंट वर्ड यह जो दिख रहा है यहां तक बहुत अच्छे से किलिए हो पाया होगा आज के क्लासिस में मैं इतना ही रहने देता हूं ठीक है और मैं आप लोग को बोल दा हूँगा कि जरूर आप लोग मॉक्टेस दीजिए मॉक्टेस हैना अगर माली इंस्टॉल करने में या नहीं तो फिर पर्चेज करने में कोई प्रॉब्लम आता है प्रिशानी होता है यह लिंक मैं तो आपको भागे लाखो नहीं सब्सक्कंबर रहा प्रवीच जोड़तों में नहीं है तो प्रीज प्लीज सब्सक्राइब करें और पुराने है तो प्रीज सेर करें सपॉर्ड करिए ताकि टीचर सापका आगे बढ़ेगा लगा काम सब्सक्राइब सब्सक्राइब में सिड़你在 स्टूडेंट करें नहीं सोचने के बाद भी अच्छा सोच सकता है कभी नेता कभी नहीं सुचने है एक स्टुडेंट थैक्ट्यू